ये शर्षांतियोई नगाराम के छोट देख लो किछे लगी हुए छोटे देखो इसको महारा जो ये देख लो इत्टा होते भी फिलीस ने कारवई ने कि ये देख लो आखीर पता ने इसने क्या भी गडा आए पिलीस कारवई क्यों ने कर रही है पुलिस देखते ही कारवाई कर दे देखलो साथियो ठीक है साथियो नमस्कार ये है नगाराम पुत्र भगाराम जाती नई निवसी इस्ट रोल बानों की धानी टैसिल चोटन पुलिस था ना चोटन इन्होंने पुलिस थाना चोटन में करीब पांच मामले दर्ज करवाई है मगर नगाराम बता रहा है पुलीस द्वारा बिलकुल कारवाई नहीं हो रही है इसको लेकर आज परिवादी ने पुलीस अधिक्षक को ग्यापन सपा है कारवाई की मांग की है इन्होंने का मेरे साथ मारपीट की है मारपीट करनावाले मेरे चचेरे भाई है परिवार के ही लोग है उनके खिलाब मामला भी मैंने दर्ज करवाया है मगर प्लीश द्वारा बिलकुल कारवाई नहीं हो रही है दिनाग 5-10-2022 को राती करीब 108 बजे की बात है मैं अपने बाल कटिंग की दुकान पर बंद कर अपने घर जा रहा था उस समय उसी समय मेरे घर से 400 मिटर दूरी पर मगाराम सरपंस का गेट लगा हुआ उस गेट पर पहले से ही एक राई होकर तयार बेटे मुलजीम रावताराम पुत्र शुर्ता राम और गोतम राम पुत्र खेता राम जाती नहीं निवा सी इस रोल मेरा बीज रास्ता रोक कर मेरे साथ अम्मार पीट की है उसकी कारवाई की मांग को लेकर मैंने पुलीस अधिक्सक को ग्यापन सौपा है और अपन इससे बात करते हैं नगाराम से नगाराम क्या हुआ आपके साथ सर मैं अधुकान से आ रहा था बिसमें रस्ते में बड़ गाडी हुँ मारे जौंप खोले जौंप खोले और सानगार आपन आपन इसा आर आपन एक टीन आपन आपकेमपर मार पीट क किनी मारा थे जोगा डोगाडी ओंगिया भिजा भीस किनी और पाज़ों कॉसिज किनी मार पुलिस के पास जाते हैं पुलिस से जबाब देते नहीं है पहले भी पुलिस दगे मुगदमों दियो मैं गलत मेरा वीडिया बनाया गलत लुगई टाबरा वीडिया बनावे गलत कमेंट करें पुलिस कोई करवाई नहीं करें नहीं करें नहीं करें अज पीज आज में अच्पी साव मिलनाया एज में आपीज आया हूँ मार पीट करनिया कूँ आइ नहीं मार पीट करनिया मौर परीवारी यह कूँ नहीं है क्षेता राम जी घृतं रूब राम जी शुन्ना राम जी यह पॉंस आत्मीं है दोनमर का दंदा कर रहे दारू पेस रहे कि मेरे पास फ़ौन आ जाता हुआ कि कि आडिम आजा में तेरे को मार्क सब्सक्राइब जाए अब आपका काम हो जाए का ऐसा भोला है हाँ हाँ ठीक तो सत्यों यह है नगाराम जो आज अभी पलीस दिक सक्से मिला है और इन्होंने का है कारवई नहीं हो रही है कारवई की इन्होंने मांग की है धन्यवाद